Hello and welcome to Daily Affairs. तो countries of the world series में आज हम लोग जानेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री के बारे में, जिसका नाम है Kenya. तो आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये है Kenya, ये ईस्ट कोस्ट में लोकेटेड है और ये अपना बॉर्डर शेयर करता है किसके साथ? इंडियन ओशन। तो आप यहाँ देखिए, इसका एक बहुत ही बड़ा बॉर्डर है इंडियन ओशन के साथ। तो अगर हम इसकी ऑफिशियल नेम की बात करें तो इसका ऑफिशियल नेम है द रिपब्लिक ऑफ Kenya. और इसके जो नेबरिंग कंट्रीज़ है वो देखिए, ये है इथोपिया इस साइड में है, इस साइड में सोमालिया, उगांडा, यहाँ से सूडान और इधर से तंजानिया। और ये एक बॉर्डर शेयर करता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक लेक से, जो कि है लेक विक्टोरिया। और और भी देश हैं जैसे कि उगांडा, तंजानिया, ये भी अपने बॉर्डर शेयर करते हैं इस लेक से और ये बहुत ही बड़ा एक लेक है। और अगर हम इसकी कैपिटल की बात करें तो इसकी कैपिटल है नायरोबी। और इस नायरोबी में बहुत सारे यूनाइटेड नेशंस के हेडक्वार्टर हैं, जैसे कि U N E P, United Nation Environment Programme, तो इसका भी हेडक्वार्टर नायरोबी में है। और एक है जिसके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं, वो है यू एन हैबिटेट, इसका भी हेडक्वार्टर Kenya में ही है। तो अगर हम Kenya की बात करें तो Kenya भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है, जैसे कि ये यूएन का पार्ट है, फिर कॉमनवेल्थ नेशन का पार्ट है क्योंकि ये ब्रिटिश के अंदर था, फिर ये वर्ल्ड बैंक का पार्ट है, आईएमएफ का पार्ट है, और एक यहाँ पे रीजनल ट्रीटी बनाई गई है जिसका नाम है कॉम एसा, C O M E S A. इसका फुल फॉर्म है common market for eastern and south Africa. तो ये साइन किया गया था साउथ Africa और यहाँ जो रीजनल स्टेट है जैसे इथोपिया, सोमालिया, तंजानिया, इनके द्वारा साइन किया गया था। इसमें क्या होता है कि जो अफ्रीकी देश है जो इसमें इंक्लूडेड हैं उन लोग के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, मतलब ज़्यादा टैक्स नहीं लगेगा एक दूसरे से दूसरे देश जाने के लिए गुड्स का। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है यूरू केन्याता। ये बहुत ही फेमस प्रेसिडेंट है और ये आप देख पा रहे हैं इनका ये फ़ोटो लगा हुआ है, ये है यूरू केन्याता। और इस देश के एडमिनिस्ट्रेशन में दो लैंग्वेज का ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, एक है इंग्लिश क्योंकि यहाँ पे ब्रिटिश थी, और दूसरी है स्वाहिली। ये दोनों लैंग्वेज ज़्यादातर यहाँ के ऑफिशियल वर्क में यूज़ किया जाता है। और अगर हम इसकी पॉपुलेशन की बात करें तो इसकी पॉपुलेशन लगभग पाँच करोड़ है और ये दुनिया की twenty ninth most populous country है और ये सेवन सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री है Africa की। अगर हम इसकी टोटल एरिया की बात करें तो आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये है पाँच लाख अस्सी हज़ार स्क्वायर किलोमीटर और इस कंट्री में आपको लगभग सेवेंटी टू लोग मिल जाएंगे हर स्क्वायर किलोमीटर में। और अगर और इस देश की करेंसी है केनियन Shilling, यहाँ आप देख पा रही है केनियन Shilling, और ये इसकी करेंसी इंडियन करेंसी से थोड़ी सी वीक है। अगर आपके पास एक इंडियन रुपीज़ है तो ये आपके 1.45 केनियन Shilling के बराबर है। और अगर आपके पास एक यूएस डॉलर है तो आपके पास 107 केनियन Shilling है लगभग। तो ये थोड़ी सी वीक करेंसी है इंडियन करेंसी से।
और अगर हम इस देश की इकोनॉमी की बात करें तो बाकी अफ्रीकी देशों से इनका इकोनॉमी थोड़ा बेहतर है, क्योंकि इसका जो टोटल जीडीपी है वो लगभग 250 बिलियन के आसपास है और पर कैपिटा आप देख पा रहे हैं यहाँ पाँच हज़ार दो सौ चौहत्तर इसका पर कैपिटा इनकम है। और अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करें तो इसका रैंक है वन फोर्टी थर्ड, जो कि अच्छा तो नहीं है लेकिन अफ्रीकी देशों में इससे भी ख़राब हालत है, तो ये थोड़ा सा अच्छा इंडेक्स है बाकी सब देशों से। और अगर हम यहाँ अमीरी और गरीबी की बात करें तो यहाँ ज़्यादा लोग मिडिल क्लास में नहीं आते हैं। यहाँ पे लोग या फिर बहुत अमीर हैं या फिर बहुत गरीब हैं, क्योंकि यहाँ जो अमीर है वो उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, जो गरीब है उनके पास बहुत कम पैसा है। और यहाँ जो हम लोग के इंडिया में हम लोग देखते हैं कि मिडिल क्लास बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन इस कंट्री में मिडिल क्लास ज़्यादा नहीं है। इस कंट्री में ज़्यादातर क्या है, पुअर है और या फिर रिच है। और अगर हम इस देश की एथनिक ग्रुप्स की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे एथनिक ग्रुप्स हैं, जैसे कि किकुयू, लुइया, लुओ, केलेंजिन, काम्बा, गुजील, मेरू, तो ये सब यहाँ पे एथनिक ग्रुप्स हैं। और ये आप देख पा रहे हैं ये पॉपुलेशन डिवाइडेड है, कोई भी मेजोरिटी में नहीं है, जैसे कोई 50 परसेंट कोई एथनिक ग्रुप नहीं। यहाँ देख पा रहे thirteen percent, twenty one percent, तो ये इसका यहाँ जो एथनिक ग्रुप है वो है मिक्स पॉपुलेशन में। तो यहाँ देखिए ये है लुहिया पीपल, ये देखिए यहाँ पे अपना एक फेस्टिवल मना रहे हैं और ये बहुत ही अच्छे लोग होते हैं, लेकिन इनके इकोनॉमी इतनी ख़राब है बाकी सब देशों से कि ये ज़्यादा डेवलप नहीं है। और यहाँ जो डिफरेंस है रिच और पुअर के बीच में, ये भी इन्हें बहुत ही बुरी तरीके से इम्पैक्ट करती है। और अगर हम इस देश के रिलीजन की बात करें तो इस देश में ज़्यादातर क्या है, क्रिश्चियन रहते हैं। और यहाँ देख पा रही है प्रोटेस्टेंट जो क्रिश्चियन है वो लगभग सिक्सटी परसेंट के आसपास है, रोमन कैथोलिक ट्वेंटी थ्री परसेंट है, मुस्लिम्स इलेवन परसेंट है और बाकी जो छोटे मोटे एथनिक ग्रुप्स हैं वो दो तीन परसेंट करके है। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं लगभग एट्टी टू परसेंट लोग क्या है यहाँ पे क्रिश्चियन है। तो इसीलिए यहाँ जो फेस्टिवल मनाया जाता है वो बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। कौन से फेस्टिवल? वो है क्रिसमस, क्योंकि यहाँ पे लोग क्रिश्चियन ज़्यादा हैं। और इस देश में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट River बहती है जिसका नाम है ताना River. तो आप यहाँ देख पा रहे हैं यहाँ से यहाँ से हिल से निकल रही है यहाँ ताना River, फिर ये Kenya से होते हुए इंडियन ओशन में जाके बह जाती है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट River है Kenyan People के लिए, क्योंकि इस River के किनारे बहुत सारे फैक्ट्री इंडस्ट्री Kenya के बसे हुए हैं। और इस देश में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Mountain है, वो है माउंट Kenya. और ये Kenya की सबसे हाईएस्ट चोटी है और इसकी जो हाइट है वो है पाँच हज़ार दो सौ मीटर। तो एक बहुत ही ऊंची Mountain है जो कि Kenya में सिचुएटेड है। अब हम लोग देखेंगे Kenya की History के बारे में, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो इसीलिए आप पूरे वीडियो को बहुत अच्छा से देखिए, आपको Kenya की History में के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें पता चलेगी। अगर हम इसकी History की बात करें तो इसकी History शुरुआत होती है 600 एडी से, जब यहाँ पे अरब सेटल होने आते हैं। तो अरब यहाँ इसलिए सेटल होने आते हैं क्योंकि इसकी जो कोस्टल एरिया है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पोर्ट बनाने के लिए फैसिलिटीज़ थी। तो यहाँ पे अरब लोग आते हैं और यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट बनाते हैं और फिर यहाँ से ये ट्रेड करते हैं किसके साथ, अरब के लोगों के साथ ट्रेड करते हैं, इंडिया के साथ और पर्शिया के साथ भी लोग ट्रेड करते हैं इसी जगह पे। इसीलिए यहाँ पे अरब लोग सेटल होने आते हैं। इसके बाद अठारह सौ पंचानवे में ब्रिटिश की एंट्री हो जाती है। हर जगह ब्रिटिश आता है, आपने ऐसा कोई भी देश नहीं देखा होगा जहाँ ब्रिटिश नहीं आया हो। तो यहाँ पर भी ब्रिटिश आते हैं कब, 1895 में, और ये एक फॉर्म करते हैं ईस्ट Africa प्रोटेक्टेड। इसमें बहुत सारे कंट्रीज़ होते हैं जैसे कि Kenya, उगांडा, जांजीबर, छोटा सा आइलैंड यहाँ देख पा रही है जांजीबर और तंजानिया। तो ये सब सारे क्या होते हैं, ब्रिटिश ईस्ट Africa के पार्ट होते हैं। तो ब्रिटिश हर जगह आया है Africa में, क्योंकि Africa में रिसोर्सेस ही इतनी है कि ब्रिटिश यहाँ पे आएगा, क्योंकि इन्हें रिसोर्सेस की बहुत ज़रूरत थी उस टाइम। इसके बाद 1920 में ईस्ट Africa प्रोटेक्टरेट, जिसमें बहुत सारे देश जैसे कि मैंने बताया उगांडा, तंजानिया, ये बन जाते हैं किसके, ब्रिटिश के कॉलोनी बन जाते हैं। तो फिर इस ये किसके अंडर आ जाते हैं, जो ब्रिटिश के गवर्नर होते हैं उसके डायरेक्ट कंट्रोल में आ जाते हैं। जैसे कि हमारे टाइम में था ना लॉर्ड हेस्टिंग, ये सब गवर्नर थे, तो यहाँ भी एक क्या बन जाता है, गवर्नर टाइप का रोल यहाँ पे बन जाता है। लेकिन कोई भी देश ब्रिटिश के अंदर रहना नहीं चाहता था, इसीलिए यहाँ पर एक पार्टी का गठन हुआ जिसका नाम था African Kenya African Union, K A U. तो इस पार्टी का यहाँ पे गठन हुआ और ये किस लिए इसका गठन हुआ, क्योंकि ये इंडिपेंडेंस चाहता था किसके साथ, ब्रिटिश से अपना इंडिपेंडेंस चाहता था, तो इसीलिए इस पार्टी का गठन हुआ। और फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में जाके एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है जोमो केन्याता, ये बन गए केनियन African यूनियन के लीडर। कब बने, 1947 में। इसके बाद 1952 में एक सीक्रेट ग्रुप होता है जिसका नाम होता है माओ माओ ग्रुप। तो इस माओ माओ ग्रुप क्या करता है कि वो छुप छुप के गुरिल्ला जो वारफेयर होता है ना, आपने सुना होगा गुरिल्ला वारफेयर जो जब थाईलैंड और वियतनाम और चाइना का लड़ाई हो रहा था तो उस टाइम क्या था कि जो वियतनामीज थे उन्होंने चाइना के ओर से इसी वॉरफेयर का यूज़ किया था। तो ये जो माओ माओ ग्रुप थे वो गुरिल्ला वॉरफेयर यूज़ करते थे किसके साथ, वाइट सेटलर के विरुद्ध। लेकिन जब ये वायलेंट कैंपेन बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया तो ब्रिटिश ने क्या किया कि यहाँ पे उन्होंने स्टेट ऑफ इमरजेंसी लगा दिया और जो जोमो केन्याता थे, जो African यूनि-, यूनियन के लीडर थे, इन्हें जेल भेज दिया और ये जो केयू पार्टी है इसे भी बैन कर दिया, क्योंकि ये किसके सपोर्ट करता था, ये माओ माओ को बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करता था, क्योंकि ये केयू पार्टी और माओ माओ दोनों ही इंडिपेंडेंस चाहता था किसका, Kenya का। तो इसीलिए ब्रिटिश ने इमरजेंसी लगा दिया, जैसे कि कोई भी पार्टी कुछ कर ना सके और सारा पावर किसके हाथ में हो, स्टेट के हाथ में हो। तो ब्रिटिश के पास सारा पावर था, तो इसीलिए इन्होंने ऐसे पार्टी को भी बैन कर दिया और इनके जो लीडर थे उनको भी जेल भेज दिया। फिर 1956 में ये जो माओ माओ रेबिलियन था ये थोड़ा सा फिर उठा था 1956 में, लेकिन ब्रिटिश ने क्या किया, बहुत ही बुरी तरीके से इन लोगों को मारा जो जो माओ माओ रेबिलियन में पार्टिसिपेट कर रहे थे, और इस रेबिलियन को बहुत ही बुरी तरीके से रिप्रेस कर दिया। लेकिन कोई भी देश को ब्रिटिश आज तक ना अपने गुलाम रख पाया है, ना भी ना ही कुछ कर पाया। तो इसीलिए 1960 में क्या हुआ कि इमरजेंसी यहाँ पे ख़त्म हुआ और एक नया पार्टी का फॉर्म हुआ जिसका नाम था KANU, Kenyan African National Union. ये पार्टी का फॉर्म हुआ और इसे फॉर्म किया दो व्यक्ति ने, एक का नाम था टॉम एम्बोया और ओगिंगा ओडिंगा। ये दो व्यक्ति थे जिन्होंने इस पार्टी का गठन किया। उसके बाद 1961 में जोमो केन्याता को भी फ्री कर दिया और 1963 में जाके इन्हें आज़ादी मिली किससे, ब्रिटिश से। और ये जो जोमो केन्याता थे ये बन गए Kenya के नए प्रेसिडेंट, क्योंकि इन्हें बनना ही था, क्योंकि ये कानू पार्टी जो था इनके जो लीडर थे वो कौन थे, जोमो केन्याता थे, इसीलिए केन्याता ही थे, इसीलिए इन्हें बनाया गया इनका प्रेसिडेंट। तो Kenya के जो पहले प्राइम मिनिस्टर बने उनका नाम क्या था, जोमो केन्याता। और इसके बाद 1964 में जाके ये कंट्री रिपब्लिक बन जाती है और इसके जो पहले प्रेसिडेंट बनते हैं वो है जोमो केन्याता। ये जो पहले प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर थे अब वो क्या बन गए, प्रेसिडेंट बन गए। और जो वाइस प्रेसिडेंट थे वन वो बन गए ओगिंगा ओडिंगा। फिर 1966 में इनके पार्टी के अंदर ही कुछ फूट हो जाती है और ये जो मिस्टर ओडिंगा हैं वो क्या करते हैं कि इस पार्टी को छोड़ के चले जाते हैं, कानू पार्टी को छोड़ के ये चले जाते हैं। और इसके बाद ये एक नया पार्टी का फॉर्म करते हैं जिसका नाम होता है Kenya पीपल्स यूनियन। तो इस पार्टी का ये फॉर्मेशन करते हैं ओडिंगा ओगिंगा। लेकिन क्या होता है 1969 में जाके ये जो ओडिंगा ओडिंगा है इन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है।
और अरेस्ट इसलिए किया जाता है क्योंकि इनके जो एक गवर्नमेंट के मिनिस्टर होते हैं जिनका नाम होता है टॉम मोबाया। मैंने आपको इसका नाम पहले ही बताया था। ये कौन थे? जिन्होंने कानू पार्टी का गठन किया था। ये टॉम और ओडिंगा मिलके, इन दोनों ने मिलके कानू पार्टी का फॉर्मेशन किया था। और बहुत ही चालाकी से जो केन्याता है उन्होंने क्या किया कि इस टॉम मोबिया को भी एसिनेट कर दिया और ओडिंगा को भी जेल भेज दिया और जो केपीयू पार्टी है इसे भी बैन कर दिया। तो आप सुन सकते हैं केन्याता ने कितनी अच्छी दिमाग लगाई और इन्होंने एक तरफ क्या हुआ कि केपीयू पार्टी को भी बैन कर दिया। इससे क्या हुआ कि इलेक्शन में एक ही पार्टी बचा जो है कानू पार्टी, और उसका प्रेसिडेंट कौन थे? जोमो केन्याता, और कोई इसका विरुद्ध में कोई अपोजिशन था ही नहीं। इसीलिए क्या हुआ कि इन्होंने बहुत ही चालाकी से अपना इलेक्शन जीत लिया, क्योंकि अगर कोई अपोजिशन नहीं होगा तो इलेक्शन वही ना जीतेंगे। तो इसीलिए ये बहुत ही खतरनाक मूव था किसके द्वारा? केन्याता के द्वारा। फिर 1974 में एक बार फिर ये इलेक्ट होकर आते हैं। इलेक्ट होंगे, क्यों नहीं होंगे इलेक्ट? क्योंकि वहाँ पे बस एक ही पार्टी डोमिनेट कर रहा था, वो था कानू पार्टी। इसके बाद 1978 में केन्याता मर जाते हैं उनके ऑफिस में, किसी कारणवश उनकी मृत्यु हो जाती है और उनके जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं डेनियल अरेप Moi, इनका इन्हें प्रेसिडेंट बनाया जाता है। तो इसके बाद ये जब प्रेसिडेंट बनते हैं तो ये बहुत सारे डिक्लेरेशन लाते हैं, जैसे कि ये घोषित कर देते हैं कि यहाँ पे वन पार्टी सिस्टम चलेगा। जैसे कि चाइना में अभी वन पार्टी सिस्टम चल रहा था, तो ये जो Moi थे ये भी वहाँ पे वन पार्टी सिस्टम स्टार्ट कर दिए थे। और ये वन पार्टी सिस्टम डिक्लेयर किया गया 1982 में, इसे ऑफिशियली साइन किया गया इसके कॉन्स्टिट्यूशन में। फिर इलेक्शन होता है 1987 में, तो माओ क्या करते हैं कि जो अपोजिशन पार्टी है इन्हें सप्रेस कर देते हैं, इनके जो लीडर होते हैं इनको मार देते हैं। इस पर क्या होता है कि बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म होता है, ह्यूमन राइट एब्यूज़ भी इन पे बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन फिर भी ये किसी के सुनते नहीं है और वन पार्टी सिस्टम यहाँ से हटाते नहीं है और अपोजिशन ग्रुप को बहुत ही ज़्यादा सप्रेस करते हैं। मतलब सप्रेस मतलब क्या, इनके जो मेन लीडर होते हैं उनको मार देते हैं, या फिर जो इनके पार्टी लीडर होते हैं, जो कार्यकर्ता उनके, उन्हें मार देते हैं, तो पार्टी ऐसे ही टूट जाता है। इसीलिए इन्हें ह्यूमन राइट एब्यूज़ पे रखा भी गया है, क्योंकि ये दूसरे पार्टी के लोगों को मार देते हैं जिससे इनके अपोजिशन में कोई आ ना सके। लेकिन कोई भी सप्रेशन ज़्यादा दिन तक नहीं चलता है, कोई भी किसी को ज़्यादा दिन तक दबा के नहीं रख सकता। इसीलिए 1991 में क्या होता है, सिक्स अपोजिशन पार्टी, वहाँ छः अपोजिशन पार्टी होती है, वो लोग जिसमें कि Obinga Odinga भी होते हैं, उन, उन्होंने क्या करता है कि एक फॉर्म बनाते हैं।
एक ग्रुप बनाते हैं जिसमें वो लोग चाहते हैं कि यहाँ पे डेमोक्रेसी फिर से लौट आए, क्योंकि अकेला एक डिक्टेटर की तरह रूल कर रहा था कौन यहाँ पे, माओ, और कोई दूसरी पार्टी यहाँ पे थी नहीं। इसीलिए 1991 में क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है यहाँ पे वायलेंस डेमोक्रेसी को लेके, तो कानू पार्टी जो होती है वो ऑफिशियली डिक्लेयर कर देती है कि हाँ यहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे, और यहाँ पे फिर से मल्टी पार्टी इलेक्शन होता है 1992 में। 1992 में मल्टी पार्टी इलेक्शन होता है और माओ इसमें बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग मेजोरिटी में फिर से जीत के आ जाते हैं। लेकिन इस 1992 में एक और घटना होती है, यहाँ जो दो ट्राइब्स है इसके बीच में बहुत ही ज़्यादा लड़ाई होती है और यहाँ लगभग 5000 लोगों की यहाँ पे मौत हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे अलकायदा द्वारा भी बॉम्बिंग क्यों किया जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि अलकायदा को जो फंडिंग मिलती थी यूएस की तरफ से उसे बंद कर दिया गया था। इसके कारण क्या हुआ था, अलकायदा लोग यूएस की एम्बेसी पर अटैक कर रहे थे, तो इसीलिए इन्होंने Kenya के एम्बेसी में भी अटैक किया था और तंजानिया के भी एम्बेसी में अटैक किया था। ये अटैक में लगभग 224 लोगों की मौत हो गई थी। फिर इसके बाद 2002 में और एक बार इलेक्शन होता है, लेकिन इस इलेक्शन में एक नए प्रेसिडेंट बनते हैं जिसका नाम होता है मुआई किबाकी। तो ये नए प्रेसिडेंट होते हैं और ये जो Moi है वो हार जाते हैं। जो पहले जो एम Moi थे जो कि 24 साल से राज कर रहे थे, वो इस इलेक्शन में हार जाते हैं और किबाकी यहाँ के नए प्रेसिडेंट बन जाते हैं, क्योंकि वो इलेक्शन में हार जाते हैं इस किबाकी से। फिर जब 2007 में और एक बार इलेक्शन होता है तो इस इलेक्शन में फिर ये जीत के आते हैं किबाकी, लेकिन इस इलेक्शन के बाद बहुत ही ब्रूटल एक वायलेंस होता है, इसमें लगभग 1500 लोगों की मौत हो जाती है। इसके बाद 2010 में, जुलाई 2010 में Kenya ज्वाइन करता है ईस्ट Africa कॉमन मार्केट। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ईस्ट Africa कॉमन मार्केट, जिसमें बहुत सारे देश हैं, इसमें इन्होंने ज्वाइन करते हैं और इसमें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी इन लोग के साथ होता है। इसके बाद इस देश में एक नया प्रावधान बनाया जाता है, मतलब एक न्यू कॉन्स्टिट्यूशन को अप्रूव किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो प्रेसिडेंट का जो पावर होता है इसे थोड़ा कम किया जाता है, क्योंकि हम लोग हर जगह पूरे History में देखे हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रेसिडेंट का पावर है वो बहुत ज़्यादा है। इसके वजह से क्या होता है कि प्रेसिडेंट एक डिक्टेटर की तरह काम करता है। तो इसी, इसमें इसीलिए अमेंड किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में और एक नया कॉन्स्टिट्यूशन पार, पारित किया और प्रेसिडेंट के पावर को थोड़ा घटाया गया। लेकिन 2010 के बाद 2011 में इस 2011 से एक बहुत ही बुरी घटना यहाँ पे शुरू हो जाती है, वो है टेररिस्ट का अटैक। यहाँ पे जो सोम, सोमाली में एक टेररिस्ट संगठन था जिसका नाम था सोमाली Al shabab.
तो ये एक जिहादी संगठन है जो कि अपना प्रोपागेंडा फैलाना चाहता था और ये क्या करता है कि रेफ्यूजी कैंप, जो कि Kenya में बहुत सारे रेफ्यूजी कैंप है और ये टारगेट करते हैं फॉरेनर्स को, और ज़्यादातर अमेरिका के जो फॉरेनर्स हैं इन्हें ये ज़्यादातर अटैक करते थे क्योंकि ये चाहते थे कि अपना जो इस्लामिक जिहादिस्ट जो है वो फैला सके Kenya में। तो इसको रिटेट करते करते टाइम Kenya क्या करता है कि अपने जो ट्रुप होते हैं उन्हें सोमाली भेज देता है। तो इससे क्या होता है कि और भी टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसके बाद जो सोमाली Al shabab है और ज़्यादा अटैक करता है और ये चाहता है कि ये जो Kenya के जो सैनिक उस देश में, सोमाली देश में है, उस देश से ये लोग निकल जाए, क्योंकि ये नहीं चाहते हैं कि Kenya के सैनिक वहाँ पे रहे और इनके लोगों पर अत्याचार करें। तो ये यहाँ बॉम्ब ब्लास्ट करता था, तो यहाँ भी वो क्या करते, सोमाली लोग पे फायरिंग करते। तो इसके वजह से क्या हुआ कि ये जो अटैक थे Kenya में बहुत ज़्यादा बढ़ गए। तो 2012 में क्या होता है कि अटैक होता है एक शॉपिंग मॉल में, और जहाँ पे लगभग 30 लोगों की मौत हो जाती है और ये बहुत ब्रूटली उनको मारा जाता है शॉपिंग मॉल के अंदर ही। तो इसी तरह से ये जो संगठन के साथ मुठभेड़ ये चलते रहता है Kenya और सोमाली Al shabab संगठन के साथ। फिर मार्च 2013 में जोमो केन्याता, जो कि पहले प्रेसिडेंट थे, जो जिनकी जो ऑफिस में मौत हो गई थी, इनके जो बेटे हैं उनका नाम है यूरू केन्याता, वो बन जाते हैं प्रेसिडेंट 2013 में। और ये लग पचास फिफ्टी वन परसेंट वोट से ये इलेक्शन जीतते हैं। बहुत ही कम मार्जिन से देखिए जीत रहे हैं, क्योंकि जीतने के लिए भी इन्हें कम से कम इतना परसेंट वोट चाहिए ही, और वो बहुत ही कम मार्जिन से ये वोट, ये पूरा इलेक्शन जीत जाते हैं और Kenya के ये नए प्रेसिडेंट बन जाते हैं। लेकिन इसके बाद से जो मैंने बताया शबाब, Al shabab जो सोमालिया की जो आतंकी संगठन था, इसका अटैक और बढ़ गया Kenya के ऊपर। और एक बार फिर इन्होंने अटैक किया था एक होटल पे, फिर एक पुलिस स्टेशन में 2014 पे इन्होंने इन्होंने हमला किया था। लगभग यहाँ पे 50 लोगों की मौत हो गई थी। तो बीच में बीच में ये इन पे हमला करते रहते थे। तो इससे क्या होता था कि जो इनका बस डिमांड था कि जो Kenya ट्रुप सोमाली में गई है वो इन्हें रिटर्न ले आए, अगर वो रिटर्न नहीं आएगी तो हम लोग यहाँ बार बार अटैक करते रहेंगे। तो इसके वजह से क्या होता था, Kenya बहुत ही डिस्टेबलाइज हो जाता था, डिस्टेबलाइज रहता था क्योंकि बार बार सोमाली जिहादिस्ट का यहाँ पे अटैक होता था। इसके वजह से क्या होता था कि इस कंट्री पे खतरा बना हुआ रहता था कि पता नहीं कब यहाँ पे अटैक हो जाते, सिविलियन डरे हुए रहते थे। और यहाँ पे जो सोमाली बॉर्डर यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कड़ा पहरा हमेशा रहता था, क्योंकि यहाँ पे अगर बॉर्डर से कोई नीचे फिर आतंकी संगठन लोग आने लगेगा तो फिर यहाँ पे डिस्टेबलाइज होगा। तो इसके वजह से बहुत ही बड़ा सेना को इनके बॉर्डर में रखा गया था, क्योंकि इनकी बहुत ही बड़ी बॉर्डर है सोमालिया के साथ।
लेकिन एक बहुत ही बुरी घटना होती है 2015 में। ये al shabab फिर से यह आतंकी संगठ संगठन एक यूनिवर्सिटी में अटैक करता है जिसका नाम होता है गैरिसा यूनिवर्सिटी कॉलेज। और यहाँ लगभग जो स्टूडेंट पढ़ते हैं 149, लगभग डेढ़ सौ स्टूडेंट की मा, मारा जाता है स्टूडेंट को और बहुत ही बुरी तरीके से मारा जाता है। यहाँ आप देख पा रहे हैं, यहाँ गला काट दिया जाता है, किसी का माथा अलग कर दिया जाता है, तो बहुत ही बुरी तरीके से इन्हें मारा जाता है। और इन्हें उस यूनिवर्सिटी के अंदर ही यहाँ आप देख पा रही है जो लाशें पड़े हुए हैं, ये यही स्टूडेंट की है जो यहाँ पे पढ़ते हैं और टीचर्स, प्रिंसिपल सबको यहाँ पे मार दिया जाता है। और इसे बहुत ही एक बुरा कहा जा, बुरा दौर कहा जाता है Kenya के इतिहास में। और अगर हम लोग रिसेंट की बात करें तो 2020 में एक बहुत ही खतरनाक अटैक हुआ था इनके आर्मी बेस पे, जिनका नाम था Simma army base. Simma army base, जिसमें कि तीन अमेरिकन की मौत हो गई थी। और इस पे अमेरिकन केनियन सरकार है, इन्होंने बहुत ही ज़्यादा रिटेट किया था और इन्होंने भी al shabab के आतंकी को बहुत ही बड़े स्केल में मारा था। लगभग यहाँ 20 से 30 आतंकी को इन्होंने ढेर किया था। लेकिन ये आतंकी का आतंकी संगठन का खतरा अभी भी बना हुआ है इस पूरे देश में, क्योंकि ये जो केनियन आर्मी है वो सोमालिया से लौट नहीं रही है। अगर वो वहाँ से लौटेगी तो ये al shabab का खतरा वो घटेगा नहीं, ये और बढ़ेगा, क्योंकि ये जो केनियन की जो आर्मी है वो थोड़ा कंट्रोल करके रखती है उसे। तो आ, आगे हम लोग देखेंगे ये al shabab ख़त्म होगा या नहीं होगा, ये बात की बात है। और अब अगर हम लोग इंडिया और Kenya के रिलेशन की बात करें तो इंडिया और Kenya के रिलेशन बहुत ही अच्छी है। हमारा जो ट्रेड है वो लगभग 2.4 बिलियन का है और हम लोग सिक्स लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है Kenya के। अगर हम लोग एक्सपोर्ट की बात करें तो इंडिया एक्सपोर्ट करता है Kenya को फार्मास्यूटिकल्स, स्टील, ऑटोमोबाइल्स और यहाँ पे बहुत सारे इंडियन कंपनी है जैसे कि टाटा, रिलायंस, एयरटेल, ये सब कंपनी वहाँ पे अपना बहुत ही बड़ा मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग करती है और एक्सपोर्ट भी बहुत ही लार्ज स्केल में करती है। और अगर हम Kenya की एक्सपोर्ट की बात करें तो Kenya एक्सपोर्ट करता है हम लोग को सोडा एस एक वेजिटेबल होता है और टी, वेजिट वेजिटेबल्स, तो ये सब हमें Kenya एक्सपोर्ट करता है और हमारा ट्रेड बहुत ही अच्छे स्केल पे 2.4 बिलियन। और ये ट्रेड आगे भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाला है क्योंकि वहाँ से जो टी आती है वो बहुत अच्छे क्वालिटी की टी आती है और हम लोग बहुत ही लार्ज स्केल में उस टी को प्रोक्योर करते हैं, लेते हैं केनियन सरकार से। तो यही था Kenya का पूरा History, मैंने पूरी अच्छी तरीके से इसे कवर कर लिया है। तो थैंक यू, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।